Hello everyone and welcome to season two episode 14 of Struggle Stories. आज मैं आपको जिस व्यक्ति से मिलवाने वाली हूँ वो सच में बहुत कमाल का व्यक्तित्व रखते हैं। वो एक सोशल वर्कर की तरह network marketing इंडस्ट्री के लिए काम कर रहे हैं, क्योंकि वो यहाँ पे लोगों को जागरूक कर रहे हैं कि यहाँ पे क्या सही है और क्या गलत है। इसके अलावा वो एक ऑथर हैं, एक यूट्यूबर हैं और साथ में एक ट्रैवलर भी हैं। इस एपिसोड के अंदर हमारे दो पार्ट्स होने वाले हैं, तो आज के इस फर्स्ट पार्ट के अंदर आप अपने बहुत सारे सवालों के जवाब उनसे जान पाएंगे, जैसे कि network marketing kya hai, लोगों को क्यों करनी चाहिए, network marketing इंडस्ट्री के अंदर एजुकेशन की क्या इंपॉर्टेंस है, और network marketing इंडस्ट्री में अगर आपको कोई कंपनी चूज करनी है तो आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो चलिए मिलकर स्वागत करते हैं sumit chauhan जी का। Sumit sir, thank you so much, आपने बिजी स्केड्यूल में से टाइम निकाला हमारे लिए और हमारी स्ट्रगल स्टोरीज का पार्ट बनने के लिए आज आए हैं यहाँ पे।
First of all thank you ma'am मेरे को इनवाइट करने के लिए आपके चैनल पे। <laughs> tegonity.com जो आपका यूट्यूब चैनल है उसको मैं काफ़ी टाइम से फॉलो कर रहा हूँ और आपकी एक सीरीज़ आई थी अभी रिसेंटली कि जिसमें आपने गाइडलाइंस को पूरा अच्छे से एक्सप्लेन किया था, एक एक क्लोज को एक्सप्लेन किया था, तो वो मुझे लगा कि एक बहुत अच्छा स्टेप था क्योंकि लोग बीस-बीस साल से डायरेक्ट सेलिंग कर रहे हैं बट उन्होंने आज तक जो इवन हालांकि गाइडलाइन तो 2016 में आई थी बट उनको आज तक पढ़ा नहीं है और वो आज तक उसके बारे में अवेयर नहीं है, तो लोगों को अवेयर करना उस पूरी की पूरी सीरीज़ को देख के मैंने को काफ़ी अच्छा फील हुआ और वो एक अच्छा स्टेप था, तो उसके लिए thank You industry की तरफ से मैं आपको thank you बोलना चाहता हूँ।
जी। जी, जी। हम्म। ji. हाँ हाँ, thank you so much sir. Actually हमें खुद को लगता था कि जो चीज़ पढ़ी नहीं जाती ना उसको सुनने में ज़्यादा मज़ा आएगा और लोग इंटरेस्ट लेके सुनेंगे, क्योंकि एजुकेशन देना ही हमारा काम है, राइट।
हाँ जी, बिल्कुल सही स्टेप है।
तो सबसे पहले क्वेश्चन के बारे में हम शुरू करते हैं कि network marketing एक्चुअली है क्या आपकी नज़र में?
हाँ जी। मैम, network marketing की अगर बात करें, अ, देखिए बेसिकली क्या होता है कि कोई भी प्रोडक्ट होता है अगर हम बाय करते हैं ट्रेडिशनल मार्केट में भी हम दुकान पे जाके बाय करते हैं तो वो दुकान पे डायरेक्टली नहीं आता।
हम्म। हम्म।
वो क्या होता है, एक जगह पे मैन्युफैक्चर होता है। अगर मैं एक जूते का एग्जांपल लूँ जो मैं हमेशा लेता हूँ कि वो चेन्नई में अगर बना है तो वो दिल्ली के अंदर जो कस्टमर उसको बाय करता है डायरेक्टली नहीं करता।
जी।
वो चेन्नई से क्या होगा, एक मास्टर स्टॉकिस्ट के पास आएगा जो एक स्टेट का पूरा का पूरा सामान रखते हैं।
हम्म।
उस मास्टर स्टॉकिस्ट से होलसेलर लेते हैं, होलसेलर से दुकानदार लेता है और दुकानदार से लास्ट में कस्टमर जाके बाय करता है।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो अगर एक दो सौ रुपये का जूता मैन्युफैक्चरर अगर सेल करता है तो कस्टमर तक आते आते पाँच सौ रुपये का हो जाता है। तो ये जो सिक्सटी परसेंट जो प्राइस इंक्रीज हो गया, because five hundred का सिक्सटी परसेंट तीन सौ रुपये, तो दो सौ की चीज़ पाँच सौ की होगी। ये कहाँ जाता है, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क के अंदर डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है और साथ ही साथ एडवर्टाइजमेंट की कॉस्ट भी इंक्लूड इसके अंदर हो जाती है।
या करेक्ट
तो ट्रेडिशनल मार्केट में इस तरीके से फ्लो करता है चीज़ें, प्रोडक्ट कस्टमर तक पहुंचते पहुंचते उसके अंदर डिस्ट्रीब्यूशन की कॉस्ट एंड एडवर्टाइजमेंट भी अगर कोई ब्रांड बना रहा है एडवर्टाइजमेंट करते हैं तो उसकी भी कॉस्ट इंक्लूड हो जाती है।
हो जाए।
लेकिन डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज क्या करती हैं, डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज थोड़ी स्मार्ट होती हैं, तो वो क्या करते हैं कि वो जो ये कॉस्ट है, क्योंकि इस कॉस्ट के अंदर सबसे बड़ी दो चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं।
हम्म।
एक होता है क्रेडिट सिस्टम, कि आप अगर एक मैन्युफैक्चरर मास्टर स्टॉकिस्ट या होलसेलर को सामान दे रहा है तो क्रेडिट पे देना पड़ता है बहुत बार।
हम्म।
और आपने सुना होगा कि ट्रेडिशनल मार्केट का सबसे बड़ा जो दुश्मन है वो है क्रेडिट, कि 20% पैसा तो आपको वापस ही नहीं आता मार्केट से, बहुत सारे केसेस में ऐसा देखा जाता है।
हम्म, बिल्कुल। हाँ, राइट। हम्म, हम्म,
तो जो बिकॉज ऑफ क्रेडिट और एडवर्टाइजमेंट हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता, तो इसकी वजह से ट्रेडिशनल जो डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज हैं, एक तो ये रीजन था, और दूसरा एक और रीजन था मैम कि एक अच्छी क्वालिटी का एक प्रोडक्ट अगर है, लेट सपोज एक ऑर्गेनिक प्रोडक्ट आपने बनाया, मैं अभी आपसे एग्जांपल लेता हूँ, आपने एक ऑर्गेनिक प्रोडक्ट बनाया, आपने करोड़ों रुपए का उधार भी दे दिया, आप इस लायक हो कि आप करोड़ों रुपए का उधार दे सकते हो, क्रेडिट दे दिया, वो पूरा फ्लो करता करता पूरा प्रोसेस को फ्लो मतलब फॉलो करता करता दुकान पे आ गया।
हम्म। बिल्कुल।
अब दुकान पे अगर आपने एक प्रोडक्ट बनाया था, लेट सपोज एक कोल्ड क्रीम बनाई, तो कोल्ड क्रीम आपने बनाई तो सिर्फ आपकी कोल्ड क्रीम तो नहीं होगी उस दुकान पे, उस दुकान पे 10 और ब्रांड्स की कोल्ड क्रीम होगी।
हम्म।
और दुकानदार क्या करता है, बस प्रोडक्ट को रख देता है स्लैब पे, बट वो किसी को ये नहीं बोलता कि ये वाला ले लो या ये वाला ले लो।
बिल्कुल। हम्म।
नॉर्मली आप जाते हो वहाँ पे, हाँ जी, आप जाते हैं वहाँ पे, आ, तो वो, आ, वो वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, और आप नॉर्मली कस्टमर तीन तरीके से प्रोडक्ट को पिक करता है।
प्रमोट नहीं करते।
वो क्या करेगा, क्या तो वो वाला प्रोडक्ट ले लेगा जो वो पिछले साल भी यूज कर रहा था, पिछले साल की सर्दियों में, उसमें आपका आएगा नहीं आएगा, क्योंकि आपकी तो एक नई ब्रांड है, तो पिछले साल वाले में भी आपका नहीं आएगा।
बिल्कुल। हम्म।
और मेजोरिटी वही चीज़ करती है कि जो पिछले साल यूज किया था वो भी इस साल यूज कर लेते हैं। दूसरे टाइप का कस्टमर आएगा जो सबसे सस्ता प्राइस देखेगा।
हम्म।
अगर आपने एक ऑर्गेनिक प्रोडक्ट, एक अच्छा प्रोडक्ट बनाया है तो आपका सबसे कम प्राइस नहीं हो सकता।
नहीं हो सकता।
तीसरे टाइप का आएगा जो सबसे, जो सिर्फ पैकेजिंग की क्वालिटी अच्छी देखेगा, पैकेजिंग अच्छी होगी उनको प्राइस से मतलब नहीं होता, वो उसको बाय कर लेंगे।
हम्म।
लेकिन तीनों ही केस में, चाहे वो पिछले साल का उठाए, चाहे वो सस्ता उठाए, चाहे वो अच्छी पैकेजिंग वाला उठाए, वो उसके इंग्रीडियंट्स को नहीं पढ़ता। हमारे यहाँ कोई नहीं पढ़ता कि ये किस चीज़ से बना है।
हम्म।
अगर वो आपकी सोचो कि आपके प्रोडक्ट को पढ़ेगा और देखेगा इसमें तो सारी ऑर्गेनिक चीज़ें हैं, और फिर वो दूसरे को पढ़ेगा और कंपेयर करेगा तो डेफिनेटली वो आपका लेगा।
हाँ।
बट हमारे यहाँ पे 99% जो लोग हैं, हम मैगी इतने सालों से खा रहे हैं, हमने आज तक नहीं देखा कि उसके अंदर क्या होता है।
हम्म।
तो 99% लोग उस प्रोडक्ट को उठा के ही नहीं देखते, जिसकी वजह से आपने बहुत बार देखा होगा ट्रेडिशनल मार्केट में एक अच्छा प्रोडक्ट आता है, आपने यूज किया उसको एक बार एक्सपेरिमेंट के लिए और आपको बहुत अच्छा लगा, आप दोबारा जाते हो मिलता ही नहीं है।
राइट। हम्म।
क्यों? क्योंकि 99% लोग अगर उसको उठाएंगे ही नहीं तो क्या होगा, दुकानदार वापस मास्टर स्टॉकिस्ट को दे देगा, होलसेलर को, होलसेलर मास्टर स्टॉकिस्ट को, और वो दोबारा मैन्युफैक्चरर के पास आ जाएगा, सामान लॉस में चला गया और कंपनी लॉस में चलेगी।
वापस।
तो बहुत अच्छी अच्छी कंपनीज इन इशूज की वजह से कि कस्टमर को अवेयरनेस नहीं होती या कस्टमर पढ़ता नहीं है चीज़ों के बारे में, और दुकानदार भी रिकमेंड अगर करेगा तो वो वो चीज़ करेगा जिसमें उसका मार्जिन ज़्यादा होगा।
हम्म। मार्जिन।
अगर उसको एक 200 की चीज़ 500 में बेच, बेच, बेचने को मिलेगा और एक 400 की चीज़ 500 में बेचने को मिलेगा, तो वो 200 की चीज़ 500 में बेचेंगे, क्योंकि उनकी भी अपनी जिम्मेवारियां हैं, उनको भी दुकान का रेंट निकालना है, लोगों को सैलरी देनी है, तो वो मार्जिन जो जिसमें ज़्यादा होगा उसको प्रमोट करेंगे।
हम्म। राइट।
और एक अगर एक अच्छी चीज़ आप राइट प्राइस में देना चाहते हो तो बीच में मार्जिन ज़्यादा नहीं हो पाता।
हम्म। नहीं होता।
इसलिए ट्रेडिशनल मार्केट में बहुत अच्छी अच्छी कंपनीज को सफ़र करना पड़ता है और उनका प्रोडक्ट खत्म हो जाता है। लेकिन उन कंपनीज के लिए एक बेटर ऑप्शन है, वो क्या रहता है डायरेक्ट सेलिंग। अब क्या है कि जो मैंने एग्जांपल दिया था कि अगर कस्टमर दुकान पे गया फॉर एग्जांपल, लेकिन उसको अगर कोई बता दे कि ये देखो सर ये ऑर्गेनिक क्रीम है, इसमें ये ये चीज़ें हैं, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहने वाला है, स्किन के लिए अच्छा रहने वाला है, एनवायरनमेंट के लिए अच्छा रहने वाला है और इसका प्राइस ये है, तो शायद फिर लोग उसको ज़्यादा पिक कर लेंगे और ज़्यादातर लोग उसी को लेंगे क्योंकि वो उन बाकी सबसे कंपेरिजन में क्वालिटी में अच्छा है।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन ये चीज़ दुकानदार करेगा नहीं, क्योंकि दुकानदार कब करेगा जब उसको कुछ पैसा मिलेगा। तो ट्रेडिशनल मार्केट में ये प्रॉब्लम आती है। लेकिन डायरेक्ट सेलिंग में क्या होता है, कंपनीज क्या करती हैं, पूरा का पूरा डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को हटा देती हैं, पूरे के पूरे एडवर्टाइजमेंट को हटा देते हैं।
हम्म।
वो उस कॉस्ट को क्या करते हैं, वो कस्टमर के पास जाती हैं डायरेक्टली सबसे पहले और उनको एक्सप्लेन करते हैं कि ये मेरा प्रोडक्ट है, इसमें ये ये क्वालिटी है, ये इस प्राइस में है, आप इसको लेंगे।
हम्म।
वो कस्टमर के पास डायरेक्ट जाती है, उनको सेल करती हैं।
हम्म।
फिर उसके बाद वो कस्टमर को बोलती हैं, क्योंकि अगर एक कंपनी सिर्फ कस्टमर को डायरेक्ट डायरेक्ट सेल करती रही तो वो नहीं कर सकती, पूरे इंडिया में कहाँ जाएगी, कितने लोगों को हायर करेंगे।
बिल्कुल।
वो क्या करते हैं, एक कस्टमर के पास जाती है कंपनी और उनको पूरा एक्सप्लेन करती हैं, और जब वो कस्टमर उस प्रोडक्ट को बाय करता है, उसके बाद जब उसे यूज़ करता है, उसे अच्छा लगता है, तो उनको एक ऑफर दिया जाता है कि अगर आप हमारे प्रोडक्ट को आगे रिकमेंड करते हैं और आपके रिकमेंडेशन के बाद अगर कोई सेल आती है तो जो सिक्सटी परसेंट अब हमारा बच रहा है, क्योंकि ट्रेडिशनल मार्केट में वो जो जो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा था तीन सौ रुपये, अब भी हम उसको पाँच सौ का ही बेच रहे हैं, लेकिन अब हमारा जो तीन सौ बच रहा है वो हम आपको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे थ्रू ए स्ट्रक्चर।
राइट। डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। हम्म। हम्म।
वो कोई भी स्ट्रक्चर हो सकता है, वो बाइनरी हो सकता है, जनरेशन हो सकता है, हाइब्रिड हो सकता है। हर कंपनी अपना एक स्ट्रक्चर बनाती है और उस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग वो जो पैसा आता है उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देती है। तो इससे क्या हुआ कि कस्टमर को एक अपॉर्चुनिटी मिल जाती है कि उसको एक प्रोडक्ट अच्छा लगा, उसने यूज किया, वो रिकमेंड कर रहा है तो उसको पैसा भी मिल रहा है।
हम्म।
और इससे कंपनी को भी फायदा क्या हो गया कि वो अपने प्रोडक्ट के बारे में अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रही है कि ये मेरा प्रोडक्ट है, इसमें ये ये खासियत है।
हम्म। करेक्ट।
तो कंपनी को बेनिफिट होता है कि प्रोडक्ट के बारे में अवेयरनेस, अब वो खुद सब तक नहीं पहुंच सकती तो वो एक तक पहुंचते हैं, उसके थ्रू उनके फैमिली फ्रेंड्स और उनके थ्रू उनके फैमिली फ्रेंड्स, और ये इतना पावरफुल सिस्टम होता है कि जिसकी वजह से आप देख रहे हैं आज हमारे यहाँ पे इतनी बड़ी बड़ी डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज हैं जो आज पूरे के पूरे वर्ल्ड के अंदर और इंडिया के अंदर बड़ी स्पीड के साथ ग्रो कर रही हैं। तो ये डायरेक्ट सेलिंग की पावर है। और यहाँ पे सबसे अच्छी चीज़ क्या होती है एक स्टार्टअप के लिए कि उनका क्रेडिट वाला भी हट जाता है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है स्टार्टअप के जो जो पेन पॉइंट है कि क्रेडिट पे सामान देना, यहाँ क्रेडिट नहीं चलता है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। क्रेडिट नहीं चलता।
तो यहाँ पे स्टार्टअप के लिए भी अच्छा है, कस्टमर के लिए भी अच्छा है कि उसको बाय करने के बाद उसके रिकमेंडेशन से उसको पैसा भी मिल रहा है।
हम्म।
और एक चीज़ और होती है यहाँ पे कि आपको आपकी टीम का भी पैसा मिलता है। तो एक बार अगर आपकी एक बड़ी टीम क्रिएट हो जाती है तो आप एक पैसिव इनकम भी यहाँ पे एंजॉय कर सकते हैं।
हम्म।
तो ग्राहक से ग्राहक बनाना, ग्राहक से ग्राहक बनाना और इस चीज़ के लिए पुराने ग्राहक को पैसा देना कंपनियों के द्वारा इस network marketing.
हम्म। हम्म। Network marketing.
हाँ जी।
या तो अभी पहले ही पॉइंट तो हमारे क्लियर हो गए कि ये network marketing kya hai, उसका जवाब सभी को मिल चुका है।
हाँ जी।
अब नेटवर्क मार्केटिंग करनी क्यों चाहिए? क्या सिर्फ इस वजह से कि आपको ग्राहक से ग्राहक बनाने हैं?
network marketing करने का अगर मैं बताऊं तो बहुत सारे बेनिफिट हैं जो मैं हमेशा डिस्कस करता हूं कि अ, सबसे पहला अगर मैं बेनिफिट की बात करूं नेटवर्क मार्केटिंग या डायरेक्ट सेलिंग करने का क्या बेनिफिट रहता है कि एक तो आपको एक इनकम अपॉर्चुनिटी मिलती है, बट उसको हमेशा सेकेंडरी रखना चाहिए, उसको प्राइमरी नहीं रखना चाहिए कभी भी कि पैसा कमाएं या ना कमाएं, लेकिन उसके अलावा आप क्या सीख सकते हैं।
राइट। ओके।
देखिए समाज में लोग जॉब करते हैं, आज हर कोई जॉब कर रहा है, इवन आपने देखा कोरोना की वजह से बहुत सारे लोगों की जॉब भी चली गई है।
हम्म। चली गई।
या।
एक इंसान अगर जॉब कर रहा है और अगर वो अपनी जॉब से सेटिस्फाई, हम हमेशा क्या बोलते हैं, जो डायरेक्ट सेलिंग वाला रहता है जॉब से अच्छा डायरेक्ट सेलिंग, लेकिन नहीं, मैं आपको थोड़ा सा इस चीज़ में डिसएग्री करता हूँ कि जॉब अपनी जगह अच्छा और डायरेक्ट सेलिंग अपनी जगह अच्छा।
हम्म। बिल्कुल।
इवन इसके ऊपर मैंने अपनी बुक में भी एक सेपरेट चैप्टर लिखा है कि नौकरी या network marketing.
हम्म।
तो होता क्या है कि लेट सपोज मैं एक टीचर बनना चाहता था फॉर एग्जाम्पल, तो मैं टीचिंग प्रोफेशन में ही रहूँगा तो मैं खुश रहूँगा क्योंकि वो मेरा पैशन है।
हम्म। हम्म।
तो लेकिन टीचिंग प्रोफेशन में रह के अगर दो चीज़ें हो रही हैं, एक तो मेरी जॉब रिस्क पे है अगर बाई चांस, जैसे अभी पूरा का पूरा एआई आता जा रहा है और अगर मैं उसके साथ अपने आप को नहीं चेंज करता, टेक्नोलॉजी की एक अच्छी क्या बात क्या होती है, अगर टेक्नोलॉजी के साथ आप चेंज नहीं होते तो वो आपको चेंज कर देती है उस जगह से।
हम्म। राइट।
तो टेक्नोलॉजी तो चीज़ें क्या है कि क्या तो मेरी जॉब ऐसी हो जो मेरा पैशन हो, तब मेरे को जॉब ही करनी चाहिए, लेकिन उसको भी network marketing क्यों करनी चाहिए कि अगर आपकी जॉब पे पैसे की रिस्ट्रिक्शन है, देखो आपका पैशन हो सकता है टीचिंग प्रोफेशन, बट आपकी जो रिक्वायरमेंट है या जो आप लाइफस्टाइल जीना चाहते हो उसमें शायद जो सैलरी है उससे ज़्यादा की रिक्वायरमेंट है।
हम्म। हम्म।
तो हमेशा एक जॉब वाले को जो अपनी जॉब से खुश है उसको भी एक सेकेंडरी सोर्स ऑफ इनकम उसके पास अगर मिल जाए उनको, जो उनके प्राइमरी सोर्स ऑफ इनकम को डिस्टर्ब ना करे, तो वो एक उससे बेस्ट कुछ नहीं हो सकता।
हम्म।
तो एक अगर किसी को भी एक सेकेंडरी सोर्स ऑफ इनकम चाहिए और वो एक सोर्स ऑफ इनकम आज के टाइम पे हम समझ चुके हैं कि ऐसा हो कि हम घर पे रह के ही कर सकें। कोरोना ने हमें क्या किया, घरों के अंदर कैद कर दिया, तो आज हमें सेकेंडरी सोर्स ऑफ इनकम की तो जरूरत है, बट उससे भी ज्यादा जरूरत यह है कि वो सेकेंडरी सोर्स ऑफ इनकम ऐसा हो कि जिसे हम अपने घर पे ही रह के कर सकें।
हम्म। बाउंड, हाँ। <laughs> है। हम्म।
और डायरेक्ट सेलिंग वहाँ पे हंड्रेड एंड वन परसेंट उसका सॉल्यूशन है, क्योंकि डायरेक्ट सेलिंग के लिए आप आज हम देख रहे हैं कि पहले सेमिनार होते थे, अब वेबिनार होने लग गए। आज हम क्या कर रहे हैं, हमारे घरों पे रहते हैं, जूम मीटिंग हो गया, वेबएक्स हो गया, इनके थ्रू पूरे अक्रॉस इंडिया आप अपनी टीम से बात कर सकते हैं, उनको प्रोडक्ट के बारे में अवेयर कर सकते हैं, पे आउट के बारे में अवेयर कर सकते हैं, फ्यूचर प्लान्स के बारे में अवेयर कर सकते हैं। तो ये तो चल ही रहा है पूरा का पूरा, और आप घर पे ही बैठे बैठे एक इनकम भी अर्न कर सकते हैं।
कर सकते हैं।
तो इस डायरेक्ट सेलिंग हर किसी को इसलिए करना चाहिए, वो अपनी जॉब से खुश हैं तब भी उनको करना चाहिए एक सेकेंडरी सोर्स ऑफ इनकम और एक पैसिव इनकम के लिए।
हम्म। हम्म।
दूसरा, आप बहुत बार हमने देखा है कि जॉब के अंदर एक अच्छा एक इंसान होता है, वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा होता है, बट वो विजिबल नहीं हो पाता, क्योंकि वो प्रेजेंटेशन वो बना रहा है बट उसको रिप्रेजेंट कोई और कर रहा है।
हाँ। कोई और।
क्यों? क्योंकि उनको बनाना आता है, उनको काम करना आता है, बट उनको लोगों के सामने बोलना नहीं आता।
<laughs>
तो अगर हमें स्किल्स चाहिए ऐसे कि जिससे हम अपने आप को बेटर वे में प्रेजेंट कर सकें, और वो हर जगह काम आएगा।
हम्म।
अगर एक सेल्समैन है, वो डायरेक्ट सेलिंग अगर करता है, तो डायरेक्ट सेलिंग में हम ये सब स्किल्स सीखते हैं, हम लोगों को कन्विंस करते हैं, उनको अवेयर करते हैं, उनको पूरा का पूरा प्लान देते हैं। तो ये चीज़ें हमारे को हमारी जॉब में भी ग्रो करने में हेल्प करेंगी।
बिल्कुल।
अगर मैं बात करूं, मैंने एक म्यूचुअल फंड एडवाइजर से अपना करियर स्टार्ट किया, तो अगर मैं म्यूचुअल फंड एडवाइजर के साथ से पहले अगर मैं डायरेक्ट सेलर होता तो मैं म्यूचुअल फंड में भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाता, क्योंकि मैं वही चीज़ वहाँ पे सीख रहा हूँ और वही चीज़ मेरे को वहाँ पे भी इंप्लीमेंट करनी है।
कर, बिल्कुल।
तो जॉब के अंदर अगर आपको ग्रोथ जल्दी चाहिए तो आपको डायरेक्ट सेलिंग करनी चाहिए। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं, आप बिजनेस के लिए भी क्लाइंट के पास जाते हैं, उनको कन्विंस करते हैं, तो वो चीज़ें आप डायरेक्ट सेलिंग में बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं, क्योंकि डायरेक्ट सेलिंग आपको यही सिखाता है।
चल।
और अच्छी बात क्या है, फ्री में सिखाता है और लाइफ टाइम सिखाता है।
राइट। हाँ। <laughs>
तो अगर एक क्लब ज्वाइन करने के लिए लोग पाँच-पाँच लाख रुपए दे देते हैं, तो डायरेक्ट सेलिंग तो फ्री में वो सारी की सारी चीजें हैं कि जहां पे आप लाखों लोगों से मिलते हो, नए लोगों से मिलते हो, और वो आपको आपके ट्रेडिशनल जॉब के अंदर भी हेल्प कर सकते हैं, बिजनेस के अंदर भी हेल्प कर सकते हैं।
हम्म।
जैसे रिसेंटली एक एग्जांपल कि एक जैसे प्रॉपर्टी डीलर का मैं आपको बताता हूँ, एक प्रॉपर्टी डीलर से मिला था, वो डायरेक्ट सेलिंग करते थे।
बिल्कुल।
तो उन्होंने उन, उनका मैंने बोला उनकी लाइफ का सबसे बड़ा चीज़ क्या थी कि सर मुझे सबसे बड़ा फायदा जो है ना डायरेक्ट सेलिंग से वो ये हुआ है कि इस जिस कंपनी के साथ वो एसोसिएट थे उस कंपनी के वहाँ पे दस से हज़ार, दस हज़ार से ज़्यादा लोग थे।
ओके।
तो वो दस हज़ार लोगों को कह रहे कि आज तक मैं छः से सात प्रॉपर्टी सिर्फ इसी के अंदर सेल कर चुका हूँ because मेरा नेटवर्क बड़ा हो गया है।
हम्म। हम्म।
तो डायरेक्ट सेलिंग सिर्फ आपको, आप इससे मत देखिए कि आप डायरेक्ट सेलिंग करके यहाँ से पैसे कमा लोगे, आप डेफिनेटली कमा सकते हो, बट इससे ज़्यादा जो पैसे से बड़ी जो चीज़ आप यहाँ कमाते हो वो आप स्किल्स इंप्रूव होती हैं आपकी, आपका नेटवर्क इंप्रूव होता है और उस नेटवर्क को आप, आपको अलग अलग तरीके से बेनिफिट देता है।
हम्म। हम्म।
ये हो गया जॉब वगैरह की बात।
हम्म।
एक हाउसवाइफ की अगर मैं बात करता हूँ, एक हाउसवाइफ एक होम मेकर होते हैं, उनका आज हर किसी को वहाँ पे जाना होता है स्कूल में, अब पीटीएम पेरेंट टीचर मीटिंग होती है या ऑनलाइन जो होता है पूरा का पूरा सेट करना होता है, मीटिंग्स वेबएक्स पे स्टार्ट करना, बच्चों की पूरी की पूरी क्लासेस स्टार्ट करना, वो सारी की सारी चीज़ें जो होती हैं अगर वो डायरेक्ट सेलिंग के साथ अपने आप को एसोसिएट करती हैं तो वो उनको सब चीज़ सिखाई जाती है।
हाँ, बिल्कुल।
तो वो घर पे ही रह के लोगों से मिलना, लोगों को कन्विंस करना, आसपास में सबसे मिलना, मीटिंग्स अटेंड करना, तो उनका अंदर का फियर जो होता है, फियर होता है कि लोगों के सामने जाके कैसे बात करना।
हम्म।
जैसे कि मैंने अपनी मदर में देखा है कि अगर स्कूल में पेरेंट टीचर मीटिंग है तो पापा को भेजेंगी, और उससे बड़ा रिस्क कुछ नहीं होता बच्चों के लिए कि पापा आ रहे हैं, मम्मी आए तो संभाल सकते हैं, बट मम्मी क्यों नहीं आ रही कि वो आ सकती हैं, उनके पास टाइम है, बट उनको वो अंदर से ओपन नहीं है इतने कि उनको लगता है कि मैं टीचर के सामने क्या बात करूंगी।
हम्म।
बट अगर एक डायरेक्ट सेलिंग मोम है जो डायरेक्ट सेलिंग में काम करती हैं तो वो ये नहीं सोचेंगे कि नहीं मुझे अपने हस्बैंड का वेट करना है, वो डायरेक्टली स्कूल में जाके और अपने बच्चों के लिए बड़ा कॉन्फिडेंस के साथ वहां जाके बात कर सकती हैं।
हम्म। हाँ।
और ये सबसे ज़्यादा जरूरी है कि हमारे को, हमारे यहाँ के वुमेन जो है हमारे इंडिया के अंदर, हम उनको वो कॉन्फिडेंस दे सके, और वो कॉन्फिडेंस यहाँ पे क्या है डायरेक्ट सेलिंग दे सकती है।
हम्म।
हाँ, और इसके थ्रू अगर वो अर्न भी करने लग जाती हैं तो वो डेफिनेटली अपने फैमिली को और ज़्यादा बेटर सिचुएशन में ले जा सकती हैं वहाँ से अर्न करके।
दे सकते हैं। हम्म, बिल्कुल।
सेम चीज़ अगर मैं स्टूडेंट्स की बात करूँ तो हम क्या करते हैं स्टूडेंट्स को, जो मैंने देखा है बड़े गलत तरीके से प्रमोट होता है कि जॉब करके क्या करोगे, क्या करोगे चार साल इंजीनियरिंग करके, चार साल इंजीनियरिंग के बाद कितने का पैकेज लग जाएगा, चार लाख पाँच लाख।
हम्म।
डायरेक्ट सेलिंग में देखो महीने में लोग पाँच पाँच छः छः लाख कमा रहे हैं। इससे खराब चीज़ नहीं हो सकती किसी स्टूडेंट के लिए, क्योंकि वो स्टूडेंट अभी बच्चा है, सोलह सत्रह साल का है, उसको नहीं पता, क्या पता उसका गोल ही हो एक इंजीनियर बनना, तो वो इंजीनियर बन के ही खुश रहेगा, क्या पता उसको एस्ट्रोनॉट बनना हो, वो, वो वही बन के खुश रहेगा।
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल।
लेकिन हम पैसे के टर्म में हम उनकी डायरेक्शन चेंज ना करें, हम उनको क्या बोल सकते हैं और क्या तरीका होना चाहिए हर कंपनी का, वो ये होना चाहिए एक स्टूडेंट के पास जाके कि देखो एक अच्छे अच्छे स्टूडेंट, और ये फैक्ट है कि ये मैंने भी देखा अपने इंजीनियरिंग में, जब हम मैंने बेंगलोर से जब मैं इंजीनियरिंग कर रहा था उस समय, कि अच्छे अच्छे स्टूडेंट जो बहुत इंटेलिजेंट है, जिनमें मैं नहीं होता था, जो मेरे दोस्त होते थे, हाँ, कि उनको आता है सब कुछ, लेकिन वो टीचर के पास जाके पूरा ब्लैंक हो जाते थे, क्योंकि उनका सबसे बड़ा फियर क्या था, उन्होंने अपनी, और टीचर देखो कोई एलियन तो होता नहीं, जस्ट क्या है कि वो हमसे उम्र में बड़े हैं और हमने अपने से उम्र में बड़े इंसान के साथ कभी बात की नहीं होती।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। <laughs> या अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। की नहीं है।
तो उसकी वजह से क्या होता है कि उनको आता है क्वेश्चन, वो ब्लैंक हो जाते हैं। लेकिन अगर एक डायरेक्ट सेलर, एक बच्चा अगर डायरेक्ट सेलिंग में आता है, अगर वो सिर्फ 50 लोगों से भी अपने प्रोडक्ट के बारे में अवेयर करते हैं, तो उन 50 लोगों में वो लेडीज से भी, जेंट्स से भी, छोटे एज के बच्चों से भी, बड़ी एज के बच्चों से भी, मतलब हर कैटेगरी के लोगों से वो बात कर चुका होता है।
बड़े।
वो अंदर से इतना ओपन हो चुका होता है कि चाहे वो डायरेक्ट सेलिंग से पैसा कमाए ना कमाए, वो सेकेंडरी है, लेकिन वो अपने आप को वाइवा एग्जाम के अंदर इतना अच्छा परफॉर्म कर सकता है कि वो उसको बहुत हेल्प करेगा अपनी लाइफ में, अपनी ड्रीम जो भी आपने उसको अच्छी ग्रेड्स को अचीव करने के लिए।
हम्म।
जब हम इंटरव्यू के लिए जाते हैं, आज अगर हम बात करें, आज हम 137 करोड़ हो चुके हैं। आज अगर किसी भी इंटरव्यू में लोग जाते हैं, सबसे पहला राउंड होता है ग्रुप डिस्कशन।
हम्म।
ग्रुप डिस्कशन में क्या होता है, ग्रुप डिस्कशन का एक ही फंडा है, उसका कुछ ऐसे नहीं, एक इंजीनियरिंग एग्जाम में आप जा रहे हो, ग्रुप डिस्कशन में एक जनरल टॉपिक पे कह रहे हैं बात करो 5 मिनट, कोई मतलब नहीं उसका इंजीनियरिंग से।
नहीं, नहीं।
उसका एक ही रीजन है कि किसी भी कंपनी को अगर 100 लोगों को हायर करना होता है, वहां पे आ जाते हैं 10,000 लोग। तो सबसे पहला टास्क किसी कंपनी के लिए क्या होता है कि हम 1000 से ज्यादा का इंटरव्यू नहीं ले सकते, तो उन 10,000 में से 9,000 को बाहर निकालो।
या राइट।
अब ऐसा तो नहीं कर सकते जो पहले गेट में घुस गया उसी को अंदर ले लिया, फिर तो वहां लड़ाई हो जाएगी। वो सबको घुसाते हैं, 10 को एक साथ खड़ा करते हैं, एक को रखते हैं, 9 को निकाल देते हैं। वो होता है, और वो जीडी होता है ग्रुप डिस्कशन, वो हमारी पॉपुलेशन की वजह से ऐसी सिचुएशन हो गई है। अब उस ग्रुप डिस्कशन में हमने बहुत बार देखा है कि एक बच्चा वो ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाता है जो लोगों के सामने बोल पाता है, और अच्छे अच्छे इंटेलिजेंट बच्चे वो एकेडमिक एकेडमिकली अगर मैं बात करूं तो वो बहुत अच्छा मतलब परफॉर्म कर रहे हैं, उनके सब कुछ अच्छा है, ग्रेडिंग सब कुछ अच्छा है, बट वहां पे वो कुछ नहीं देख रहे उनका, वहां वो देख रहे हैं कि आप किस तरीके से लोगों के सामने अपने आप को रिप्रेजेंट कर पा रहे हो, या अपने आप को या जो टॉपिक दिया है उसको कितने अच्छे बेटर तरीके से एक्सप्लेन कर पा रहे हो।
परफॉर्मेंस अच्छा, अच्छा। रिप्रेजेंट।
वो अगर आपके अंदर नहीं है तो आप फर्स्ट राउंड में ही बाहर हो जाते हो।
हाँ।
तो आप अपनी आ, क्या बोलते हैं एजुकेशनल स्किल्स तो बाद में दिखाओगे, पहले आपको अपनी आ, लोगों के सामने ग्रुप में आप कैसे बात करते हो ये स्किल दिखाने की जरूरत है। और ग्रुप के अंदर अगर एक नेटवर्कर अगर वो 10-10 लोगों को प्लान देना स्टार्ट कर देता है, जस्ट एक बार उसकी 50 की टीम हो जाती है, तो वो 500 लोगों के सामने भी बहुत अच्छे से बोल सकता है।
बोल सकते।
तो डायरेक्ट सेलिंग एक स्टूडेंट को हेल्प कर सकती है अपने इंटरव्यू क्लियर करने में, अपनी ड्रीम जॉब को पाने में, सो that कि जो उसका जो उसका सपना है एस्ट्रोनॉट बनने का, इंजीनियर बनने का, वो वहां से पूरा कर सके।
हम्म, हम्म।
और साथ ही साथ वो एक अपॉर्चुनिटी, एक सेकेंडरी अपॉर्चुनिटी क्या है, क्या पता वो इतना पैसा अर्न करने लग जाए कि उसका एक उसका एक गोल हो फर्स्ट ईयर में कि मुझे जॉब करनी है और जॉब 4 साल करूंगा, पैसे कमाऊंगा, फिर अपना एक स्टार्टअप करूंगा।
हम्म। हाँ।
लेकिन डायरेक्ट सेलिंग हेल्प कर सकते हैं कि अगर वो फर्स्ट ईयर में ही करे तो फोर्थ ईयर तक वो इतनी इनकम कर चुका हो या अर्न कर रहा हो कि अब उसे 4 साल जॉब नहीं करनी पड़ेगी अगर वो नहीं चाहता था तो, कि अपने स्टार्टअप को स्टार्ट करने के लिए।
हम्म। नहीं कर। हम्म।
अब वो डायरेक्टली अपने स्टार्टअप को स्टार्ट कर सकता है, तो एक पैसिव इनकम भी वहां से जनरेट हो सकती है।
हम्म। कर सकते।
तो हमें हर एंगल से देखना चाहिए कि आ, आ, किस तरीके से। तो डायरेक्ट सेलिंग अगर मैं बात करता हूँ हर स्टूडेंट की, हर वुमेन की, हर जॉब करने वाले की, हर सीनियर सिटीजन की, हर किसी के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। एक सीनियर सिटीजन हमारे यहाँ पे क्या होता है, 60 में रिटायर हुए, 75 साल की उम्र तक 5 बीमारी होगी। क्योंकि हम क्या करते हैं हमारे यहाँ सीनियर सिटीजन को जैसे ही वो रिटायर होते हैं हम उनको घर में बिठा देते हैं, आप घर में रहिए, ताश खेलिए, टीवी देखिए, लेकिन कोई फिजिकल एक्टिविटी ना कीजिए। और अगर फिजिकल एक्टिविटी ना करने की वजह से सबसे ज़्यादा बीमार होते हैं लोग, तो और ये सबसे पहले बीमारी आती है मेंटली।
हम्म। बिल्कुल।
तो एक हमारे यहाँ के सीनियर सिटीजन, उनका इतना एक्सपीरियंस है, वो हमें लाखों करोड़ों चीज़ें सिखा सकते हैं।
हम्म।
बिल्कुल।
लेकिन हम उनको बाहर इंटरेक्ट ही नहीं करने देते।
हाँ।
अगर एक और घर पे रह के वो पैसे तो कमा नहीं रहे, एटलीस्ट वो घर पे रह के भी पैसे नहीं कमा रहे, उनको डायरेक्ट सेलिंग में प्लीज मैं बोलता हूँ हर किसी को अपने बुजुर्ग पेरेंट्स को डायरेक्ट सेलिंग में डाल देना चाहिए, ये सोच के कि ये चाहे एक भी पैसा ना कमाए बट इनका जरूरी है ताकि इनकी हेल्थ अच्छी रहे।
नहीं, नहीं।
क्योंकि जब वो बाहर जाएंगे डायरेक्ट, जब हमारे सीनियर सिटीजन जब वो लोगों से मिलेंगे, उनको प्लान देंगे, उनका जो, जो वो पहले कर रहे थे लाइफ, एकदम से वो बोर नहीं हो रहे। अब वो टीवी नहीं देख रहे, टीवी देख के ज़्यादा बीमार होते हैं क्योंकि टीवी पे सिर्फ नेगेटिविटी है। बट जब वो लोगों से मिलेंगे, उनको कन्विंस करेंगे, उनको अवेयर करेंगे प्रोडक्ट के बारे में, अपने लाइफ का उनको एक पर्पज़ मिलेगा और उसकी वजह से उनकी हेल्थ तो अच्छी रहेगी।
बिल्कुल।
और अगर उनको पैसा भी आ गया तो बहुत अच्छी बात है, अगर उन्होंने कमा लिया तो, नहीं भी कमाया तो घर पे भी कौन सा कमा रहे थे, एटलीस्ट उनकी हेल्थ तो अब अच्छी हो रही है।
हुँ। <chuckles> बिल्कुल, बिल्कुल।
तो आ, मुझे लगता है कि हर किसी को डायरेक्ट सेलिंग करनी चाहिए, बट उसका मेन मोटिव पैसा नहीं होना चाहिए।
हुँ।
पैसा is a by product, main product यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम आ, हमारे को ज़रूरत है। और हर आज के टाइम में शायद हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत हमारे बुजुर्गों की की लर्निंग की है, जो हमारे बुजुर्ग जो हैं वो हम उनसे नहीं ले पा रहे हैं, तो वो भी मतलब हेल्प कर सकते हैं। तो डायरेक्ट सेलिंग इसलिए हर किसी को करनी चाहिए।
मतलब यहाँ पे हम ये भी सोच सकते हैं कि जो अभी तक हमारे बुज़ुर्गों ने हमें दिया है, हम उनको रिटर्न करें।
हाँ, मतलब हम हम हमारे बुजुर्गों को एक कमरे में ना बैठा दें, हम हमारे बुजुर्गों को बोले कि जो एक्सपीरियंस आपने गेन किया है, हमें उसकी ज़रूरत है, हमारे देश को उसकी ज़रूरत है, तो आप लोगों से इंटरेक्ट करो, मिलो।
हाँ।
और हमें इसकी भी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कि कहीं आप 75 साल की उम्र तक बीमार ना हो जाओ।
हुँ, राइट।
ऐसा ना हो कि हम नहीं चाहते कि आप मेंटली या फिजिकल कोई इलनेस हो, हम चाहते हैं ठीक है एक 75 साल का इंसान जो है वो आ, आ, शायद भारी सामान नहीं उठा सकता, बट वो अपने आप को तो उसको मूवमेंट करना चाहिए ना।
हाँ। बिल्कुल।
तो डायरेक्ट सेलिंग में तो कोई फिजिकल एक्टिविटी होती ही नहीं है, तो ये तो पूरी मेंटल एक्टिविटी है और थोड़ा बहुत घूमना फिरना होता है।
होती नहीं है। <chuckles>
तो ये ओवर मतलब ओवरऑल अगर हम डेवलपमेंट की बात करें तो डायरेक्ट सेलिंग हर किसी के लाइफ में एक अच्छा रोल प्ले करता है, अगर उसे राइट तरीके से, राइट गाइडेंस के साथ, राइट एजुकेशन के साथ अगर किया जाए तो।
राइट। आपने जो जवाब दिया ना क्यों करना चाहिए, ये सच में बहुत अच्छा है क्योंकि इससे बहुत सारे लोगों के ना सवाल बिल्कुल क्लियर हो जाएँगे।
हाँ जी।
इवन जो लोग ये बहाना बनाते थे ना कि लोगों को बाहर जा-जा के प्लान दिखाना पड़ता है, मेरे पास टाइम नहीं है, तो इस लॉकडाउन में लोग सीख गए हैं कि आपको <laughs> मल्टी सोशल मीडिया प्लेटफ़ॉर्म्स का यूज़ करते हुए आप कैसे अपने प्लेटफ़ॉर्म पे मतलब बढ़ा सकते हैं अपने बिज़नेस को।
हाँ जी। करना पड़ेगा। सिंपल सी चीज़ है कि टेक्नोलॉजी के साथ अगर आप चेंज नहीं होगे तो टेक्नोलॉजी आपको चेंज कर देगी।
चेंज कर देगी, करेक्ट। तो सर हमारे अब तीसरे क्वेश्चन की बारी आती है कि नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर एजुकेशन का क्या मेन इम्पोर्टेंट रोल है?
हाँ जी। अम,
वो एकेडमिक नहीं, जो नेटवर्क मार्केटिंग में जो एजुकेशन दी जाती है।
network marketing में एजुकेशन मैम, अ, मैं अ, एक चीज़ हमेशा से मानता हूँ कि एजुकेशन जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस इंडस्ट्री के अंदर, और एक एजुकेटेड नेटवर्कर ही नेटवर्क मार्केटिंग को वो इज्जत दिला सकता है, वो रिस्पेक्ट दिला सकता है जो ये इंडस्ट्री डिजर्व करती है।
या करती है।
तो आ, आपके पास हर चीज़ का एक एजुकेटेड वे एक आंसर होता है, एक चीज़ का एक मोटिवेटेड आंसर होता है। मोटिवेटेड जैसे आपने बहुत बार सुना होगा कि मरे हुए आदमी को भी दो कंधे मिल जाते हैं, तुम्हें नहीं मिलेंगे क्या, तो ये एक राइट वे नहीं है। आप समझ रहे हैं, लोगों को आपको एक्सप्लेन करना है कि आप यहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं कर रहे जो आपको कुछ मतलब आप जो ऑलरेडी नहीं कर रहे हो, आप ऑलरेडी रिकमेंड करते हो चीज़ें, आपको यहाँ पे वो चीज़ें ही रिकमेंड करनी है जो आपने यूज की हैं, और वो चीज़ें अगर आप रिकमेंड कर रहे हो तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए।
हाँ। हम्म। हम्म।
और मोटिवेशन जो है, सबसे बड़ी चीज़ इस इंडस्ट्री की अगर कोई दुश्मन है तो वो है मोटिवेशन, वो भी फेक मोटिवेशन। एक होता है इनर मोटिवेशन, आप एजुकेटेड हैं तो आप अंदर से मोटिवेट रहेंगे।
हम्म।
एक होता है कि आपको आउटसाइड से जो मोटिवेशन दी जाती है। यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि जो भी टेबल के सामने बैठता है, आप किसी भी कंपनी में मैंने देखा प्लान दे रहे हैं लोग, सबसे पहले जो सामने बैठते हैं आते ही अपने ना कॉपी खोल के दिखाने लग जाएंगे, ये देखो मेरे यहाँ से इसने ऑडी ले ली, इसने बीएमडब्ल्यू ले ली, इसने ये ले लिया। एक एक पेज पे लोगों के पास पर्टिकुलर बुकलेट है जिसमें हर पेज पे एक लग्जरी गाड़ी के साथ कोई खड़ा हुआ है।
हाँ।
तो ये एक राइट वे नहीं है। आप ये चीज़ क्या दिखा रहे हो, अचीवमेंट का दिखा रहे हो। हर इंडस्ट्री में ऐसे हैं। अगर आप कोई रियल स्टेट एजेंट अपना रियल स्टेट प्रॉपर्टी बेचने जाता है तो वो थोड़ा दिखाता है ये देखो ये रियल स्टेट वाला एजेंट ये आज करोड़ों करोड़पति अरबपति है, ये, ये इस टाइप की चीज़ें नहीं होती हैं किसी भी और इंडस्ट्री के अंदर।
नहीं। हम्म।
तो अगर मैं एक एग्जांपल दूँ अपना, तो जैसे मैंने जब मैं म्यूचुअल फंड एडवाइजर का मैं, मैंने मेरी जॉब मैंने स्टार्ट की थी, जब मैं वहाँ गया तो उन्होंने मुझे सिंपल बोला कि सुमित ये आपका काम है म्यूचुअल फंड का, पहले आपको एक एग्जाम देना होगा वो सारा का सारा, उसके बाद आपको हम सोलह हज़ार रुपये देंगे, सिर्फ सोलह हज़ार रुपये देंगे।
ओके।
इंटरव्यू वाले ने मेरे को इससे ज़्यादा कुछ नहीं बोला। जब मैं वहाँ घुसा तो मैंने देखा कि यहाँ पे लोग सोलह हज़ार भी कमा रहे हैं, एक लाख भी कमा रहे हैं, सोलह लाख भी कमा रहे हैं और करोड़ों रुपए भी कमा रहे हैं।
हम्म।
तो मेरी सोच अपने आप डेवलप हुई कि मेरे को लाखों भी कमाने, करोड़ों भी कमाने, मैं कमा सकता हूँ। और नहीं भी कमा पाया तो मैं कभी उस इंसान को गाली नहीं दूंगा जिस इंटरव्यू वाले ने मुझे ये बोला था कि सोलह हज़ार रुपए की तेरी सैलरी है, उतना तो मिल ही रहा है ना मेरे को।
हम्म।
लेकिन डायरेक्ट सेलिंग में प्रॉब्लम पता है क्या है, जो टेबल के सामने बैठा है आप करोड़पति बन जाओगे, आप करोड़पति बन जाओगे, वो उठ के गया दूसरा है आप करोड़पति बन जाओगे, वो उठ के गया दूसरा है आप करोड़पति बन जाओगे, ये बन सकते हो तो आप क्यों नहीं, ये बन सकते हो तो आप क्यों नहीं। और किसी इंडस्ट्री में ऐसा नहीं होता।
लेकिन वो ये नहीं बोलते कि मैं बन गया या मैं नहीं बना।
हाँ <laughs> वो सर ये बोलेंगे कि आप बन जाओगे, मैं बनने वाला हूँ। फिर ऐसे वाले जोक आता है इस इंडस्ट्री के ऊपर कि वो प्लेटिना पे आया और मर्सिडीज का सपना दिखा के चला गया।
हाँ।
और लोग बोलते हैं कि इंडस्ट्री के बारे में लोग नेगेटिव है। नहीं, इसमें गलती हमारी है। एज ए नेटवर्कर आप किस तरीके से लोगों के सामने बात करो, इसलिए एजुकेशन की जरूरत है।
हम्म। हम्म।
मोटिवेटेड आदमी जो होता है, अगर वो विदाउट एजुकेशन मोटिवेटेड है तो उससे खतरनाक कुछ नहीं होता, वो इंडस्ट्री का मजाक बना सकता है। और आज लोगों ने बनवा रखा है इस इंडस्ट्री का मजाक, क्योंकि वो मोटिवेटेड तो है बट एजुकेटेड नहीं है।
बिल्कुल। हम्म।
तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि लोगों को जो सामने बैठा है तो करोड़पति, ये चीजें चेंज होनी चाहिए। ये कार अचीव कर लिए, घर अचीव कर लिए, चेंज होना चाहिए। क्योंकि मैम, मैं आप किसी को जब इस इंडस्ट्री में लाते हो और जब आप उनको उनके सपने के थ्रू ले आते हो ना, हर किसी का एक सपना होता है, जब उस सपने के थ्रू आप उनको इस इंडस्ट्री में ले आए और अगर वो सपना पूरा नहीं हुआ तो उससे ज्यादा पेनफुल लोग इंसान फील नहीं करते।
सपना।
क्योंकि जब हम बैठते हैं तब हम उनको ये नहीं बता रहे कि इसमें कितनी मेहनत, आपको क्या करना पड़ेगा। हमेशा बेस बताओ कि सर ये चीज करनी पड़ेगी, ये करोगे तो आपको ये मिलेगा, खत्म। उसके बाद लोग खुद इस लायक हैं कि वो बड़ा सोच सकते हैं।
हम्म। सोच सकते।
उन्हें सपने मत दिखाओ, वो सपने अपने आप देख लेंगे। उन्हें बस प्लेटफॉर्म बताओ कि क्या है प्लेटफॉर्म।
हम्म।
हम क्या करते हैं, उन्हें प्लेटफॉर्म में क्या करना है वो तो पता ही नहीं। ज्यादातर कंपनी तो ये भी नहीं बताते कि बाइनरी या मैट्रिक्स है, क्या है क्या नहीं है। पूरा प्लान खत्म हो गया, करोड़पति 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 करोड़पति, क्या करना है वो हम आपको बताएंगे, पैसे ले लो और फिर बताएंगे। तो ये एक गलत तरीका है कि आप लोगों को, मैं हमेशा बोलता हूँ कि लोग सपना अपने आप देख लेंगे, आप बस प्लेटफॉर्म दे दो।
हाँ। हाँ। <laughs>
प्रॉब्लम क्या है, लोग प्लेटफॉर्म से ज्यादा सपनों की बात करते हैं।
सपनों की बात।
ये देखो ये पंद्रह हजार की जॉब करता था, आज पांच लाख रुपए कमा रहा है। ये देखो ये बीस हजार की जॉब करते थे, आज दस लाख रुपए कमा रहे हैं।
हम्म।
तो हम लोगों को सपना ना बेचें। और ये कब हो सकता है? जब हमारे को सपने बेचने के अलावा भी कुछ आता हो, लेकिन सिखाया ही नहीं है ना लोगों को।
कुछ <laughs>
जब हम किसी हाउसवाइफ के पास जाएं और उनको ये ना बोलें कि जो सबसे पेनफुल लगता है हाउसवाइफ के पास किसी के घर जा रहे हैं हम लोग, वहां पे हम बैठ के उनको क्या सिखा रहे हैं, अरे बहन जी ये देखो, ये ये एक मैडम आई थी हमारे यहाँ, ये घर हाउसवाइफ थी, आज ये चार लाख रुपए कमा रही है, आज ये सत्तर लाख रुपए कमा रही है। स्टार्ट कर दिया हमने। अब जब हम किसी हाउसवाइफ को प्लान दे रहे हैं, आप लखपति बन जाओगे, आप करोड़पति बन जाओगे, सिर्फ वो नहीं सुन रही, उनके आसपास के जो आ, उनके उनके हो सकता है कि उनके हस्बैंड होंगे, उनके बच्चे होंगे, उनके सास ससुर होंगे, वो भी उस प्लान को सुन रहे हैं।
हुँ, आस-पास।
अब उन्होंने हाँ बोल दिया, तो उनके सास ससुर सबने क्या सोच के हाँ बोला उन अपने घर की बहू को करने के लिए कि ये पैसे कमाएगी।
एक्सपेक्ट कमाएँगे।
अगर वो छह महीने पैसा नहीं आएगा, क्योंकि डायरेक्ट सेलिंग कोई गेट रिच क्विक स्कीम तो है नहीं, तो वो सबसे पहले क्या ब्लेम करेंगे, छोड़ इस चीज को, ये सब चीजें फ्रॉड है।
बिल्कुल नहीं।
तो आपने उन हाउसवाइफ की नजर में भी इंडस्ट्री को बदनाम किया, साथ ही साथ उन चार लोगों की नजर में भी किया।
हुँ।
वो चार पांच लोग जब चालीस पचास लोगों के कम, अरे हमारी बहू ने भी किया था, ये बेवकूफ बनाते हैं। लेकिन अगर आप उसी हाउस वाइफ के सामने बैठे हुए और उनको प्लान देके बोल रहे हो कि ये प्रोडक्ट है, आप इसको यूज करो, आपके बच्चों के लिए अच्छा है, आपके लिए अच्छा है, आप इसको अगर आपको अच्छा लगता है आप रिकमेंड करो। रिकमेंड करने से आपके अंदर ये सब स्किल्स डेवलप होंगी कि कल की डेट में आप अपने बच्चे को ऑनलाइन एजुकेशन के लिए ये ऐप, क्योंकि हमारे यहाँ यही सब सिखाया जाता है कि कैसे आप वेबिनार के अंदर आप ये सब चीज़ें सीखते हैं, या आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा जिस कॉन्फिडेंस के साथ आप डायरेक्टली स्कूल के अंदर जाके आप आ, क्या बोलते हैं बच्चों की टीचर से मिल सकते हैं।
हुँ।
इससे क्या होगा, आपके हस्बैंड को उस दिन छुट्टी नहीं करनी पड़ेगी, तो उनका भी एक तो टाइम वेस्ट हो रहा है, ऊपर से उनको सैलरी का भी वहां पे लॉस हो रहा है। तो आप आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा जो हमें चाहिए हमारे देश की हर वुमेन के अंदर।
हुँ।
तो आप वो कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए हाँ यहाँ पे एक इनकम अपॉर्चुनिटी भी है और आप यहाँ से पैसे भी कमा सकते हैं।
हुँ।
बट आप वो एक सेकेंडरी चीज है। एक चीज और एडवांटेज बताते हैं कि अगर हमारे यहाँ पे नॉर्मली एक हाउस वाइफ जो है वो फोर आवर समथिंग, मैं अभी एग्जैक्टली भूल रहा हूँ, चार घंटे से ज़्यादा, चार घंटे शायद चालीस मिनट है, ऑन एन एवरेज अपना टाइम जो है टीवी में देखती हैं, टीवी को देती हैं, क्योंकि घर पे जब वो रहते हैं तो हमारी हाउसवाइफ को एक ही चीज़ चाहिए, सॉरी दो चीज़ चाहिए, एक तो वो घर पे ही रह के काम कर सके और वो दूसरा घर का भी काम कर सके।
हाँ। हाँ।
वो घर का काम भी डिस्टर्ब नहीं करना चाहते और वो घर पे ही रह के उनको अगर कोई इनकम अपॉर्चुनिटी मिले या अपने आप को स्किल डेवलप करने की अपॉर्चुनिटी मिले तो वो चीज़ें वो कर सकती हैं।
हुँ।
तो डायरेक्ट सेलिंग तो इसके लिए वरदान है, घर से बाहर भी नहीं निकलना, या निकलना भी है तो आप अपने आसपास में ही सिर्फ अपने घर पे बुला के आसपास के लेडीज को आप उनको प्लान दे सकते हैं।
हुँ। नहीं निकलना।
तो इससे अच्छी चीज़ क्या है कि वो अपने घर के भी काम कर रही हैं और घर पे रह के वो चार घंटे चालीस मिनट जो है दिन का वो टीवी नहीं देख रही अगर, तो इससे उनका सबसे बड़ा बेनिफिट क्या हो रहा है मैम कि आज ना टीवी का, जैसे हमारे यहाँ जो सीरियल आते हैं, नेगेटिव सीरियल आते हैं, आप समझ रहे हैं, अगर आप उनके कुछ एपिसोड देख लो तो आपको मेंटल इलनेस हो जाती है। लेकिन हमारे यहाँ पे एज पर स्टडी जो हाउस वाइफ है हमारे यहाँ पे, उनमें से 21% जो सीरियल देखती हैं उनको मेंटल इलनेस स्टार्ट हो चुकी है, पहले एक साल के अंदर ही हो जाती है। वो मेंटली वो इल होने लग जाते हैं, बट हमें दिखता नहीं है।
अच्छा।
वो पता है कैसा होता है कि उनका बच्चा जब बाहर जाता है तो वो क्या बोलती हैं, किसी से कुछ खा मत लियो, किसी के घर मत जाइयो, किसके घर जा रहा है, कोई तेरे को उठा लेगा, कोई किडनैप कर लेगा। वो गया था उस वो तरह उस सीरियल में दिखा रहे थे कि वो बाहर गए, उसके दोस्तों ने उसको अगवा कर लिया, फिर पैसे मांगे। तो ये क्या, ये फर्स्ट स्टेज है, हम डर डाल रहे हैं उनके अंदर, वो टीवी उनके अंदर डर डाल रहा है और वो डर उनके अंदर कंटिन्यू डाल रहा है, क्योंकि वो, और वो करे क्या, वो उनके एडिक्टेड हो चुके हैं।
डर, बिल्कुल। हाँ।
तो वो जो डर है उन्हें पहले मेंटली इल करता है और बाद में वो फिजिकल रूप में उनके अंदर वो प्रॉब्लम आती है। चाहे कोई भी बीमारी हो, वो दिमाग से स्टार्ट होती है, फिर वो शारीरिक रूप में किसी के अंदर आती है। तो इसका नुकसान क्या होता है? इसका नुकसान ये होगा कि अगर आप अपने टाइम को कंस्ट्रक्टिव यूज करेंगे, आप देखते हैं TV versus network marketing. TV भी आप घर पे ही रह के कर रहे हो, अपना घर का काम करते करते, network marketing भी आप घर पे ही रह के कर रहे हो, अपने घर का काम करते करते।
हाँ। घर पे बैठ के।
लेकिन टीवी से आप बीमार हो रहे हो पहले मेंटली फिर फिजिकली। network marketing से आपके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड हो रहा है, आप और आपकी हेल्थ भी अच्छी हो रही है, तो आपकी हेल्थ को भी कोई लॉस नहीं हो रहा, आपका कॉन्फिडेंस भी बिल्ड हो रहा है और आप अर्न भी कर सकते हो यहाँ से।
हुँ।
और अगर आपका एक टीम बन जाता है तो आप एक पैसिव इनकम भी अर्न कर सकते हो, जिससे आप शायद जो भाई साहब बैठे होंगे उनके हस्बैंड, आप इनकी भी हेल्प हो जाएगी कि घर के अंदर मैं कहता हूँ अगर दो हजार रुपये भी महीने का एक्स्ट्रा आ रहा है तो, तो वो एक हेल्प हो जाएगी उनके लिए और उनको भी टेंशन नहीं होगी कि आपको कहीं लेके जाना है, तो क्योंकि आपके अंदर धीरे धीरे वो कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा।
हुँ। बहुत हेल्पफुल होता है। हुँ।
तो एक तरफ है आपकी हेल्थ अच्छी हो रही है, आपके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड हो रहा है और आप पैसे भी अर्न कर रहे हैं, और एक तरफ क्या है कि आप टीवी देख रहे हो और आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। आप इसलिए हमारी कंपनी में आइए, आपका यहाँ पे एक सराउंडिंग होगी, लोगों से भी आप मिलेंगे और जो एक पूरा का पूरा गैदरिंग हुआ करेगी, तो आप बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे।
हुँ।
अब क्या है, अब उन्होंने अगर ज्वाइन किया तो उनको छह महीने बाद उनके रिश्तेदार ये नहीं बोलेंगे हाँ भाई बन गई करोड़पति, नहीं बनी, ये सब फ्रॉड होते हैं छोड़ दे, क्योंकि आपने बोला ही नहीं आप करोड़पति बनोगे, आपने रियल चीज के ऊपर उनको एजुकेट किया जो कि होना चाहिए।
<laughs> हाँ। हुँ।
तो मैम एजुकेशन की ये जरूरत है, लेकिन इस इंडस्ट्री को कहीं ना कहीं जो हम बात करते हैं ना कि सेमिनार में ले जाना, और एक इंसान होता है वो बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं कि मैं किराए के घर पर रहता था, आज मेरे पास खुद का घर है, मैं पैदल चलता था, आज मेरे पास मर्सिडीज है, ये सब बकवास करके और फिर फिल्मी गाने चलने और वहाँ पे मुजरा टाइप का होना, क्योंकि यही हो रहा है, फिल्मी गाने चल रहे हैं, वहाँ पे आसपास में डांस चल रहा है, उस डांस को देख के सब बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं कि जॉब में कुछ नहीं रखा, इसमें कुछ नहीं रखा, तुम network marketing करोगे तुम करोड़पति अरबपति बन जाओगे।
हुँ।
लोग आते हैं, देखते हैं, उनका डोपामाइन रिलीज होता है, पैसा देते हैं, और पैसा देने का उसके दो तीन दिन बाद वो रिग्रेट करते हैं, अगर उन्होंने पैसा नहीं कमाया तो इंडस्ट्री को बदनाम करते हैं।
हुँ।
तो ये पूरा का पूरा कल्चर जो है चेंज होकर एजुकेटेड अगर कल्चर रहेगा, जैसे हमने अभी बात किया था सब चीज़ों का, सीनियर सिटीजन, स्टूडेंट और इन सब चीज़ों के ऊपर, तो इस इंडस्ट्री को रिस्पेक्ट मिल पाएगी।
जी, जी।
तो एजुकेशन is the key अगर इस इंडस्ट्री को वो इज्जत दिलानी है तो। बट एजुकेशन मतलब ज़्यादा से ज़्यादा दी जाए, इसके लिए हम लोग ट्राई करते हैं, बहुत सारी चीज़ें लोगों के साथ एपिसोड्स वगैरह बनाते हैं। हमारा मेन फोकस एजुकेशन के ऊपर ही रहता है।
बिल्कुल सर, वो हमने देखा सोच चैनल में आप किस तरीके से डेडिकेटेडली काम कर रहे हैं सभी के लिए। तो सर मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है कि नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर कोई किस तरीके से सही कंपनी का चुनाव कर सकता है?
मैम network marketing में शायद सबसे बड़ा टास्क ही होता है कि एक सही कंपनी को का चुनाव करना, क्योंकि आजकल क्या है कि आ, हमेशा से मैं एक बात बोलता हूँ कि हर network marketing direct selling company scam नहीं होती।
जी। जी।
अनफॉर्चुनेटली हर जो स्कैम है वो डायरेक्ट सेलिंग या network marketing को ही यूज करता है, <laughs> तो जिसकी वजह से ये बहुत ही ब्यूटीफुल और पावरफुल इंडस्ट्री जो है वो बदनाम हो जाती है। इसमें मैं हमेशा बंदूक का भी एग्जाम्पल देता हूँ कि जैसे एक गन है वो रखी हुई है, वो वो देखने में बड़ी ब्यूटीफुल है, किसी छोटे बच्चे को आप बोल दो कि वो जाके सबसे पहले उसी को उठाएगा जिसको पता भी नहीं है, वो जब सिर्फ चलना भी इसने शुरू नहीं किया है, वो दिखने में अच्छी लगती है और पावरफुल भी है, अगर चल जाए तो किसी को किसी की जान भी ले सकती है या किसी को हर्ट भी कर सकती है, लेकिन अपने आप नहीं चलती।
हम्म। हाँ, हाँ। नहीं।
सेम वे में डायरेक्ट सेलिंग जो है वो भी बहुत ही ब्यूटीफुल है, बहुत ही पावरफुल है, और अगर उसको यूज करने वाले के ऊपर है वो उसको सही तरीके से भी यूज कर सकता है, गलत तरीके से भी। जैसे बंदूक है, उसको अगर एक पुलिस वाला अपने हाथ में लेके खड़ा है बैंक के बाहर, तो हमें बड़ा अच्छा लगता है कि हमारा बैंक के अंदर पैसा जो है वो सेफ है।
हम्म। सेफ है।
सेम उसी तरीके से अगर वही उसी बंदूक को, सेम बंदूक को एक चोर अगर बैंक के अंदर घुस जाए लेके, तो वो बैंक का पैसा लेके फरार भी हो सकता है।
हाँ।
दोनों ही कंडीशन में यूज करने वाले ने आ, सही या गलत था, पुलिस वाला सही था, चोर गलत था, लेकिन बंदूक सेम थी।
हम्म।
सेम तरीके से network marketing के भी अगर मैं बात करूं तो वो भी बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही पावरफुल है। इसको यूज करने वाला सही और गलत होता है, तो जो चीज़ सही है उसको गलत तरीके से भी यूज किया जा सकता है। तो इसलिए हर डायरेक्ट सेलिंग कंपनी स्कैम नहीं होती, हर स्कैम जो है network marketing को यूज करता है।
बिल्कुल।
क्यों यूज करता है? क्योंकि ये इतना पावरफुल वे है डिस्ट्रीब्यूशन का या जल्दी से जल्दी लोगों तक पहुंचने का कि आ, हर किसी को अट्रैक्ट करता है। अब यहाँ पे अगर कोई भी एक अच्छी डायरेक्ट सेलिंग कंपनी आपको चूज करनी है तो उसका उसमें हमें तीन चीजें बेसिकली देखनी चाहिए, product, pay out and future plans.
बिल्कुल।
कई बार लोग बोलते हैं कि प्रोफाइल क्यों नहीं देखनी चाहिए। देखो, प्रोफाइल ना बाद में बनती है। आप किसी भी कंपनी के सेमिनार में अगर जाएंगे तो हर सिर्फ वो कंपनी बोल रही होती है कि प्रोडक्ट की प्रोफाइल देखो कंपनी की जो पांच साल पुरानी होती है। अब मैं उनसे पूछता हूँ, यार जब आप पांच साल, जब आपने स्टार्ट किया था, जब आप एक महीने के थे, तब तो आप ये बात नहीं बोलते थे।
<laughs>
तो प्रोफाइल टाइम के साथ बिल्ड होती है।
हम्म।
प्रोफाइल देख के नहीं करना चाहिए, क्योंकि प्रोफाइल क्या तो अभी पीछे कुछ स्कैम हुए, वो इतने हाई प्रोफाइल लोग थे, कईयों की तो कंपनी पब्लिक लिमिटेड थी, बट वो भी स्कैम हुए, वो भी भाग गई कंपनी, और वो भी बीस बीस साल पुरानी कंपनी थी।
हम्म।
तो पंद्रह साल बीस साल पुरानी कंपनी, बड़ी बड़ी प्रोफाइल वाली कंपनी भी हट जाती हैं।
हम्म।
मैटर करता है product, pay out and future plan. और प्रोफाइल तो हर स्टार्टअप के बाद में बनती ही बनती है अपने आप।
हम्म। बाद में।
तो किसी भी कंपनी को देखो तो कभी भी हमेशा एक ही चीज़ देखनी है, प्रोडक्ट कैसा है। प्रोडक्ट को चुनाव करने का अच्छा तरीका क्या है कि आपका जो प्रोडक्ट है, क्या आप उस प्रोडक्ट को अगर उसके साथ अपॉर्चुनिटी हटा दी जाए डायरेक्ट सेलिंग की, तो क्या तब भी आप उसको बाय करोगे? मैंने आज से शायद दो साल पहले मैंने एक ब्लॉग लिखा था, तो उसमें मैंने यही चीज़ लिखी थी ना कि अगर एक प्रोडक्ट को आप बाय करने जा रहे हैं और उस प्रोडक्ट के साथ अगर network marketing डायरेक्ट सेलिंग की अपॉर्चुनिटी नहीं है, तब भी आप उस प्रोडक्ट को अगर बाय कर रहे हैं उस रेट पे और आप सेटिस्फाई हैं, तो तो मतलब वो एक वो एक राइट कंपनी है, आप उसके उसके साथ अपने आप को एसोसिएट कर सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
अब प्रोडक्ट को चूज करना मतलब ये नहीं है कि सस्ता हो या महंगा हो, एक कंफ्यूजन होती है कि एक ओमेगा है वो 500 का भी है, वो 800 का भी है, तो वो हो भी सकता है।
ऐसी बात नहीं है। एक क्वालिटी होती है, एक होता है वो, एक होता है वो प्योर ऑर्गेनिक हो, अलग तरीके से बनाया हो, एक होता है अलग तरीके से उसको जनरेट किया हो।
हाँ।
तो आपको ये ये कॉमन सेंस होता है कि आ, किस टाइप का प्रोडक्ट जो है वो आपको लगता है वो आप, और अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो आप अपने चार पांच दोस्तों से भी पूछ सकते हैं कि यार ये इस क्वालिटी का प्रोडक्ट इस रेट में मिल रहा है तो कैसा है। अगर वो चार पांच लोग भी उसको लेने के लिए रेडी हैं बिना विदाउट अपॉर्चुनिटी विदाउट अपॉर्चुनिटी बताए, तो आप सोच मतलब आप सोच सकते हो कि हाँ इसको मुझे प्रमोट करने में प्रॉब्लम नहीं होगी, because ये एक तरीके से वैल्यू फॉर मनी उसमें मिल रहा है।
हम्म।
अब यहाँ पे एक चीज़ आ जाती है ऑर्गेनिक कंपनीज की। कई कंपनीज पता है क्या बोलती हैं, हमारा तो ऑर्गेनिक है इसलिए हमारा दस गुना महंगा है, बीस गुना महंगा है, वो भी जस्टिफाई नहीं होता।
हम्म।
बहुत बार ये चीज़ आती है कि हमारा ऑर्गेनिक है ना जी, नॉर्मल चीज़ तो नॉर्मल वो प्रोडक्ट जो है एक अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट मिल रहा है पाँच सौ में, बट हमारा ऑर्गेनिक है इसलिए ढाई हज़ार में या पाँच हज़ार में है, वो जस्टिफाई नहीं होता। क्योंकि इस समय जो भी इंसान इस वीडियो को देख रहा है वो गूगल पे जाके देख सकते हैं कि एक ऑर्गेनिक प्रोडक्ट जो है वो एक नॉर्मल प्रोडक्ट से कितना गुना महंगा हो सकता है।
हम्म। हम्म।
हमारे पास एबीसी हो गया, ऑक्सफोर्ड हो गया, इनकी बड़ी बड़ी रिपोर्ट्स हैं कि कोई भी ऑर्गेनिक प्रोडक्ट 1.4 से 1.6 टाइम से ज़्यादा महंगा नहीं हो सकता, वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं।
हम्म। नहीं होगा।
एक नॉर्मल सेब है मैम, वो सौ रुपये के केजी है, तो एक एक जो ऑर्गेनिक है वो 140 होगा या 160 होगा। मैं कहता हूँ इसको डबल ले लो।
अच्छा।
हालांकि किसी भी इंटरनेशनल एजेंसी ने कभी नहीं बोला कि डबल तक महंगा हो सकता है, हर कोई क्या बोलता है 1.4 टू 1.6, लेकिन अगर इसको डबल भी ले लो तो क्या होगा, एक सौ रुपए की चीज दो सौ की हो जाएगी मैन्युफैक्चरिंग की।
हम्म। हम्म।
लेकिन हम डायरेक्ट सेलिंग, लेकिन उसका रेट डबल नहीं होगा, क्योंकि देखो मैम होता क्या है, एक दो सौ की चीज होती है या सौ की चीज है, मान लो एक दो सौ की चीज है, वो बिकती कितने की है, पाँच सौ की, तीन साठ परसेंट उस पर बढ़ गया।
हम्म। पाँच सौ। हाँ।
अगर वो प्योर ऑर्गेनिक है तो वो दो सौ की जगह कितने की बन जाएगी, चार सौ की।
हम्म।
हालांकि 1.6 लेके चलूँ तो मैं 360, बट मैं उसको फिर भी डबल भी ले लूँ तो 400 की बन गई।
हाँ।
लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन का तो उतना ही पैसा रखो ना, डिस्ट्रीब्यूशन के पैसे को भी क्यों डबल कर रहे हो? एक नॉर्मल प्रोडक्ट अगर 200 का है वो 500 में मिलता है, तो एक ऑर्गेनिक प्रोडक्ट 400 का बनेगा तो वो 700 में मिल जाएगा। लेकिन नहीं, होता क्या है, कंपनीज के द्वारा लोगों को इस तरीके से मैनिपुलेट कर दिया जाता है कई बार, क्योंकि हमारा ऑर्गेनिक है तो इसलिए हमारा जो है क्या बोलते हैं, फाइव टाइम महंगा है। आप प्रोडक्ट के प्राइस को डबल आप ले लो, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन का जो पैसा था उसको डबल मत करो।
फाइव टाइम्स। हम्म।
लेकिन होता क्या है कि उसको भी डबल ट्रिपल फोर टाइम कर दिया जाता है। तो कोई भी अगर एक, अगर आपको ऑर्गेनिक प्रोडक्ट या बेस्ट प्रोडक्ट के अंदर रेट का डिफाइन करना है तो आप एक चीज समझ लीजिए, आप सिंपल जो भी प्रोडक्ट आप अगर ट्रेडिशनल मार्केट में 500 का लेते हो तो आप सोचिए कि ठीक है ये 200 का होगा इसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट, बाकी मेरे को ट्रेडिशनल में डिस्ट्रीब्यूशन में चाहे वो डायरेक्ट सेलिंग का डिस्ट्रीब्यूशन हो चाहे network marketing का, वहाँ इंक्रीज हो गया होगा।
हम्म।
दूसरी कंपनी अगर आपके पास आके बोलते हैं कि मेरा प्रोडक्ट ज़्यादा अच्छा है, प्योर ऑर्गेनिक है, इंटरनेशनल है, ये है वो है, तो आप उसको सिंपल एक काम कीजिए, आप 200 को आप, आप मल्टीप्लाई कर दीजिए 2 से, तो हो गया 400 का।
हम्म।
उसमें तीन सौ रुपये ऐड कर दीजिए कि डिस्ट्रीब्यूशन में थोड़ा बढ़ाओगे आप पैसा, डिस्ट्रीब्यूशन तो उतना ही रखो ताकि फेयरली प्राइस रहे।
हाँ।
तो आपने देखना है कि वो 700 तक का मिल रहा है तो ठीक है, बट अगर वही 2500 का मिल रहा है या ढाई हज़ार या 4000 का मिल रहा है तो उस कंपनी के साथ आपको एसोसिएट नहीं होना है। और ऐसी कंपनी से आप दूर रहिए because उन्होंने सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन को ज़्यादा बढ़ाने के लिए रेट उन्होंने इंक्रीज कर दिए हैं। तो ये सिंपल सा है मैम।
हुँ।
तो सबसे पहले हमें प्रोडक्ट देखना है फर्स्ट चीज़, उसके बाद हमें देखना है पे आउट कि वो कंपनी जो पे आउट स्ट्रक्चर है उस कंपनी का, क्या वो ऐसा है कि आप लीगल तरीके से आ, आ, मतलब एक अच्छी टीम बना सकते हैं जहाँ पे टीम वर्क भी करना ईजी हो, जहाँ पे आपको संभालना भी ईजी हो।
बिल्कुल।
किसी वो फिर अलग अलग कोई भी अपने अकॉर्डिंगली चूज कर सकते हैं। किसी को जनरेशन हो सकता है अच्छा लगे, किसी को बाइनरी अच्छा लगे, किसी को हाइब्रिड अच्छा लगे, और तीनों के तीनों ही लीगल हैं।
बिल्कुल। हुँ।
बहुत बार लोगों को बोलते हैं ये वाला प्लान इलीगल है, ये वाला प्लान इलीगल है।
हाँ।
2016 की गाइडलाइन पढ़िए, हर तरीके का प्लान लीगल है। प्लान से कोई कंपनी लीगल या इलीगल हो ही नहीं सकती।
हुँ।
मैम सिंपल सी चीज़ है कि आप लेट सपोज आपकी एक कंपनी है, वो कंपनी प्रोडक्ट उसको 200 का पड़ता है, वो 500 का सेल करती है, वो 300 रुपए जो है डिस्ट्रीब्यूट करना चाहती है ट्रेडिशनल की जगह network marketing में।
हुँ। हुँ।
अब आपकी मर्जी है, आप उसको सिंगल लेग में डिस्ट्रीब्यूट कर दो, डबल लेग में डिस्ट्रीब्यूट कर दो, 10 लेग बना के डिस्ट्रीब्यूट कर दो।
डबल।
बट प्रॉब्लम क्या है कि आप 30 मतलब अगर आपका प्रोडक्ट 200 का है और आप 500 में बेचते हो तो 300 से ज्यादा तो नहीं डिस्ट्रीब्यूट कर सकते, 300 से ज्यादा डिस्ट्रीब्यूट नहीं होना चाहिए, अदरवाइज वो एक मनी सर्कुलेशन या स्कैम हो जाएगा कि वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होगा इतना डिस्ट्रीब्यूट करना।
हुँ। मनी सब राइट। हुँ।
तो अब आपकी मर्जी है, आप उस 300 रुपए को किसी भी स्ट्रक्चर में डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो ये चीज जाननी सबके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि कोई भी पे आउट स्ट्रक्चर इलीगल नहीं होता, पे आउट स्ट्रक्चर से कोई कंपनी इलीगल नहीं होती।
हुँ।
और फिर आ जाता है इलीगल कंपनी पे कि किसी किस टाइप से। और मेनली सबसे पहला स्टेप वही था मैम, प्रोडक्ट को हमें देखना है, दूसरा हमें पे आउट के स्ट्रक्चर को देखना है कि जो हमें अच्छा लगे हम उस स्ट्रक्चर के साथ अपने आप को एसोसिएट कर सकते हैं।
पेआउट।
थर्ड, हमारा उस कंपनी के फ्यूचर प्लान्स क्या हैं कि किस तरीके से वो कंपनी आगे कर रही है, वो हमें पता लग जाता है। किसी भी कंपनी को हम देखते हैं तो कि ये कंपनी की आ, किस डायरेक्शन में आगे बढ़ रही है, हम वो आइडिया भी ले सकते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
जब हम कंपनी का प्लान लेते हैं हमें पता लग जाता है कि ऐसा तो नहीं है वो कंपनी वो वाला प्रोसेस फॉलो कर रही है कि प्लान देने से पहले ही कार दिखा रही है, क्योंकि कल हमें भी वही दिखाना पड़ेगा और हम वो चीज़ नहीं करना चाहते।
जी। <chuckles> नहीं करना चाहता।
हम प्रोडक्ट के ऊपर ही रहना चाहते हैं, प्रोडक्ट के ऊपर बात करना चाहते हैं।
राइट।
वही हमारे को, हम हमें सपने नहीं बेचने, हमें प्रोडक्ट जो है उसको रिकमेंड करना है। और अच्छी चीज़ क्या है, हम यहाँ पे बेचते भी नहीं हैं।
हुँ।
कई बार लोग पता है क्या बोलते हैं, डायरेक्ट सेलिंग तो बेचने का चीज काम है। देखो बेचने का नहीं होता, बेचने का क्या होता है, जब मैंने प्रोडक्ट खरीदा और मैंने बेचा।
हाँ।
एक दुकानदार बेचता है, एक होलसेलर बेचता है, एक मास्टर स्टॉकिस्ट बेचता है, एक आ, मतलब आपके यहाँ का जो भी जहाँ आप दुकान से सामान लेते हो, चाहे वो छोटी हो चाहे बड़ी हो, वो बेच रहे हैं।
हुँ। हुँ।
हम नहीं बेचते, हम पहले खरीदते नहीं हैं कि पहले खरीद लिया फिर किसी को बेच रहे हैं।
हुँ। हाँ।
एक डायरेक्ट सेलर रिकमेंड करता है कि आप यहाँ से ले लो, वो इंसान खरीदता डायरेक्टली कंपनी से है।
हुँ। हुँ। जा से।
तो हमें हम हम जस्ट एडवाइजर होते हैं हम एक तरीके से, हम हम सेल्स सेल्समैन नहीं होते, और सेल्समैन होना कोई खराब चीज नहीं है।
हुँ, हुँ।
मैं, मैं सेल्समैन प्रोफेशन की बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, बट मैं कह रहा हूँ कि सेल्समैन की अपनी खूबी है, डायरेक्ट सेलर की अपनी खूबी है।
<chuckles> जी।
तो एक डायरेक्ट सेलर एडवाइजर होता है, तो हमें ये चीज़ ध्यान देनी चाहिए। और जहाँ पे हम आ जाते हैं स्कैम के ऊपर अगर मैं बात करता हूँ, तो हमारी एजुकेशन सिर्फ लिमिटेड यहाँ तक नहीं होनी चाहिए कि कंपनी को जब हम सेलेक्ट करते हैं तो हमारे को सेलेक्ट करने से पहले इतनी एजुकेशन हमारे पास होनी चाहिए कि हम किसी भी प्लान को देख के ये बता दें कहीं वो डायरेक्ट सेलिंग के नाम पे स्कैम तो नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर तो स्कैम ही है इंडिया इस इस कंसेप्ट के अंदर, और क्योंकि इतना ब्यूटीफुल पावरफुल कंसेप्ट है, अनफॉर्चुनेटली ज़्यादातर स्कैम होते हैं यहाँ पे।
जी। स्कैम जी।
तो आ, बहुत बार लोग आजकल आपने देखा होगा क्रिप्टो करेंसी, क्रिप्टो करेंसी के अंदर डायरेक्ट सेलिंग यूज हो रही है, क्राउड फंडिंग के अंदर डायरेक्ट सेलिंग यूज हो रही है, आ, हम लोगों की हेल्प करेंगे, किसी कोच के लिए हेल्प करेंगे, शादियां कराएंगे, ये कराएंगे, तो क्राउड फंडिंग हो गया, क्रिप्टो करेंसी हो गया, या और भी बहुत सारी अलग अलग तरीके से रेंट मिलेगा, ये सब कुछ मिलेगा, आप बस पैसा लगा दो, वहां पे डायरेक्ट सेलिंग यूज हो रही है।
जी।
और ये कंपनीज आजकल क्या बोलते हैं अपने आप को, हम डायरेक्ट सेलिंग कंपनी है ही नहीं। आप समझ रहे हैं कि वो बोलते हैं हम डायरेक्ट सेलिंग कंपनी है ही नहीं।
हम्म। जी।
अब मैं अपने आप को बोलूँ कि मैं सुमित नहीं हूँ, मैं हेलीकॉप्टर हूँ, तो मैं हेलीकॉप्टर थोड़ा ना हो जाऊंगा, मैं सुमित ही रहूंगा ना। तो सेम चीज है कि सीधा हमें कैसे डिफ्रेंशिएट हम कर सकते हैं इस चीज के अंदर कि अगर आप किसी भी कंपनी का, अगर आपके पास कोई भी प्लान देने आता है, चाहे वो क्रिप्टो करेंसी का देना है, चाहे क्राउड फंडिंग का प्लान देने आए, आप उनसे सिंपल एक चीज पूछिए कि अगर मैं किसी को रिकमेंड करता हूं, अगर मैंने आपके कहने से मैंने आपकी कंपनी के प्रोडक्ट या सर्विस को किसी को रिकमेंड किया तो क्या मुझे पैसा मिलेगा?
रिकमेंड किया।
वो बोलेंगे हाँ। अगर उन्होंने भी किसी और को आगे रिकमेंड किया तो क्या उसका भी पैसा मुझे मिलेगा? जैसे ही वो बोले हाँ, तो आप बोलना ये डायरेक्ट सेलिंग होती है, क्योंकि डायरेक्ट सेलिंग network marketing का एक्चुअल नेम क्या होता है वो गाइडलाइन में भी आप हर जगह देखें, multi level marketing.
हम्म।
अगर एक लेवल से ज्यादा लेवल पे पैसा मिल रहा है तो वो network marketing डायरेक्ट सेलिंग ही होती है, वो डायरेक्ट सेलिंग की गाइडलाइन में ही आती है।
हम्म।
उसे चाहे आप कुछ भी नाम दे दो, crowd funding, crypto currency, because scammer को तो कुछ ना कुछ नाम देना है अलग, लेकिन वो अल्टीमेटली करवा क्या रहे हैं, यूज कर रहे हैं वो इसी कंसेप्ट को।
देना है, बिल्कुल।
क्यों?
कौन सा?
क्योंकि ये कंसेप्ट इतना ब्यूटीफुल और पावरफुल कंसेप्ट है। तो अभी जस्ट रिसेंटली मेरे पास एक क्रिप्टो करेंसी से भी और uh, मैं क्राउड फंडिंग के भी लोगों से मिलता हूँ, तो सर हमारा क्रिप्टो करेंसी नहीं है, हमारा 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 मतलब डायरेक्ट सेलिंग नहीं है, अलग अलग नाम दे रहे हैं, हमारा हेल्पिंग प्लान है, ये प्लान है, वो प्लान है। तो उनमें मैंने सिंपल एक ही चीज़ पूछी थी और वही हर किसी को आपको पूछनी चाहिए कि जैसे मैं आप मेरे सामने, मैं आपसे क्या पूछूंगा अगर आप मेरे को प्लान दे रहे हो तो, अच्छा मैं अगर आपको रिकमेंड करूंगा ये चीज तो क्या मुझे पैसा मिलेगा कंपनी से?
हम्म। जी।
वो बोलते हैं हाँ मिलेगा अगर आपने मेरे को ज्वाइन कराया तो।
हम्म। हाँ, हाँ।
अगर आप किसी और को ज्वाइन करोगे तब भी क्या मुझे पैसा मिलेगा? हाँ तब भी मिलेगा। तो ये multi level marketing है। मल्टी लेवल से ही समझो कि अगर एक लेवल से ज्यादा लेवल का अगर आपको पैसा मिल रहा है तो वो है।
अपर लेवल्स।
और ये आता है डायरेक्ट सेलिंग के अंदर, और डायरेक्ट सेलिंग के अंदर आप क्रिप्टो करेंसी नहीं कर सकते, आप कोई क्राउड फंडिंग नहीं कर सकते।
हम्म।
ये सारी की सारी कंपनी जो इस समय क्रिप्टो करेंसी या डायरेक्ट क्राउड फंडिंग के नाम पे, हेल्पिंग प्लान के नाम पे जो स्कैम चला रही है और अपने आप को बोल रही है हम डायरेक्ट सेलिंग नहीं है।
हम्म।
पहली चीज वो सारी डायरेक्ट सेलिंग कंपनी है, network marketing कंपनीज है, और ये network marketing डायरेक्ट सेलिंग के नाम पे ये स्कैम कर रही हैं।
हाँ।
तो ये network marketing डायरेक्ट सेलिंग को भी बदनाम करेंगे आने वाले टाइम में, ये क्रिप्टो करेंसी को भी बदनाम करेंगे और ये हेल्पिंग प्लान को भी बदनाम करेंगी।
बिल्कुल। राइट।
आज जो रियल में हेल्प करने के क्राउड फंडिंग चलाए जाते हैं, किसी का ऑपरेशन चाहिए होता है किसी को, तो उसके लिए क्राउड फंडिंग हम कर सकते हैं।
हम्म।
तो इसके लिए आ, क्या होता है कि हम दान दक्षिणा मांगते हैं लोगों से, या एक एडवर्टाइज, कई बार आपने देखा होगा एडवर्टाइजमेंट चलाई जाती है कि इनको ऑपरेशन की जरूरत है, लोग हेल्प कर देते हैं, काम खत्म।
हम्म। हम्म।
लेकिन कभी ऐसे आपने देखा है कि इनको ऑपरेशन की जरूरत है, आप सौ रुपए दोगे, अगर आप किसी और से भी सौ दिलाओगे तो आपको हम बीस वापस दे देंगे, ऐसा नहीं होता।
ऐसा नहीं होता।
क्राउड फंडिंग का मतलब ये नहीं होता। तो क्राउड फंडिंग के नाम पे भी आज बहुत ज्यादा स्कैम हो रहे हैं।
हाँ।
तो सिंपल एक बिल्कुल बेसिक सी चीज यही है, अगर आपके रिकमेंड करने से आपको किसी को आपने रिकमेंड किया और उसने बाय किया और आपको पैसा मिला, वो हो सकता है एफिलिएट मार्केटिंग भी हो, वो हो सकता है डायरेक्ट सेलिंग ना हो, लेकिन अगर आपके रिकमेंड करने से किसी को, आपने किसी को रिकमेंड किया और आपको पैसा मिला और उनके किसी और को रिकमेंड करने से भी आपको पैसा मिल रहा है, तो वो multi level marketing, direct selling, network marketing ही है, वो चाहे अपने आप को कोई भी नाम दे।
हुँ।
तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके थ्रू आप पता लगा सकते हैं कि जो कंपनी है वो स्कैम तो नहीं है, वो पे आउट जो डिस्ट्रीब्यूट कर रही है वो ऐसा तो नहीं है कि वो उसके जो उसका टर्नओवर है उससे भी ज़्यादा हो रहा है।
हुँ।
तो इस तरीके से मैम बहुत बड़ा टॉपिक है, इसके ऊपर हम वीडियोस भी लगे आते रहते हैं, तो बहुत ज़्यादा जरूर, इसलिए एजुकेशन की ज़रूरत है, एजुकेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसलिए लोगों को डायरेक्ट सेलिंग के बारे में।
जी। यस, राइट। हुँ।
और जब वो, और एजुकेशन सिर्फ अपनी कंपनी के बारे में नहीं, एज ए इंडस्ट्री के बारे में, सो डैट कि वो इस किसी और स्कैम में फंसे भी ना और किसी को फंसाए भी ना, क्योंकि जो स्कैम कर रहे हैं मैम वो भी खराब लोग नहीं है, उसमें से भी 90% लोगों को पता ही नहीं है कि वो स्कैम कर रहे हैं, वो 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 मनी रोटेट कर रहे हैं, बट उनको दिल से लग रहा है कि नहीं हम तो क्राउड फंडिंग कर रहे हैं या हम तो क्रिप्टो करेंसी में कुछ कर रहे हैं।
इंडस्ट्री के बाद। हुँ। नहीं। <chuckles> पता ही नहीं, राइट, एग्ज़ैक्टली।
अब मैंने किसी से सिंपल पूछा, इथेरियम के ऊपर आज बहुत सारे, क्योंकि इथेरियम पे स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट आ जाता है, तो इथेरियम के ऊपर बहुत सारे स्कैम चल रहे हैं, क्राउड मनी रोटेशन चल रहा है, वो क्राउड फंडिंग का नाम देते हैं, कुछ कुछ देते हैं।
हाँ। ओके। हुँ, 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 हुँ।
अब मैंने उससे पूछा कि अच्छा इथेरियम है क्या, सिंपल बेसिक क्वेश्चन। कह रहे कि डिजिटल करेंसी, मतलब करेंसी ना, कह रहे हाँ करेंसी। अगर मैं पाँच सौ रुपये पे बोलूँ किसी को कि तुम मुझे पाँच सौ रुपये दोगे, तुम, तुम दो लोगों से मुझे पाँच सौ पाँच सौ दिलाओगे तो मैं तुम्हें दो सौ रुपये दूंगा, ना कोई प्रोडक्ट ना कोई सर्विस, तो क्या है वो? कह रहे स्कैम। मैंने कहा तो वो भी तो क्रिप्टो करेंसी है। आप बेसिक चीजें आपकी कहाँ, आपका दिमाग कहाँ गायब हो जाता है कि वो डिजिटल करेंसी है। तो जब आप एक्चुअल करेंसी में, फिएट करेंसी में जब आप अगर पैसा को रोटेट करते हैं तो वो एक मनी रोटेशन हो जाता है, तो, तो क्रिप्टो करेंसी में भी तो वो मनी रोटेशन ही हुआ, वो भी करेंसी ही है एक तरीके से।
हुँ। हुँ। बिकॉज़ करेंसी है वो भी। हुँ, बिना प्रोडक्ट के।
तो समझ नहीं आता, तो मैं इसलिए बोलता हूँ कि ये लोगों ने देखो मैम, सबसे पहले इन्होंने क्या किया, network marketing को बदनाम किया, फिर क्राउड फंडिंग को बदनाम किया।
राइट, राइट।
आने वाले टाइम में अनफॉर्चुनेटली जो ब्लॉकचेन जो बहुत ब्यूटीफुल, वो भी एक अच्छी टेक्नोलॉजी है, बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है, और उसके ऊपर भी मैं कुछ वीडियोज मैंने बनाई हैं, तो उसको भी बदनाम कर देंगे ये।
हुँ। जी।
तो ये स्कैमर जो होते हैं ना, हर एक एडवांस, हर एक पावरफुल टेक्नोलॉजी के साथ दीमक की तरह चिपक जाते हैं और उस इंडस्ट्री की इमेज जो है अच्छी होने से पहले ही खराब कर देते हैं।
बिल्कुल होगा। हाँ, नहीं खराब कर देते हैं।
तो आ, उसके लिए हर किसी को एजुकेट होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो एजुकेट होके ही डिसीजन लें।
राइट। बिल्कुल सर। बहुत अच्छे तरीके से आपने समझाया एंड आई थिंक कि आप सभी को ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि स्कैम्स क्या हैं और किस तरीके से आपको उनसे बचना चाहिए। तो सुमित सर, हमारे नेक्स्ट एपिसोड में हम और भी बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। मेरे पास ऐसे बहुत सारे सवाल हैं लोगों के। <laughs> तो चलिए आपसे मिलते हैं सेकेंड एपिसोड में।